नमस्कार, आज मैं आपको बताऊंगी ब्लाउज की फिटिंग। तो देखिए, अगर कटिंग आपने सही से कर ली तो इसकी फिटिंग भी बहुत ज़रूरी है और वो भी एकदम बराबर आनी चाहिए। जो नए लोग हैं वो भी ध्यान से देखें। और देखिए, सबसे पहले क्या होता है, प्लेट। जो नए लोग हैं वो क्या करते हैं, प्लेट सही से नहीं डालते हैं। यहाँ पे हमें प्लेट डालने का तरीका देखना है। अब जैसे हमने इसको बराबर ले लिया, अब यहाँ पे जैसे हमने आधा इंच लिया है। अब देखिए इसका डालने का तरीका, आधा इंच लिया है। अब इसको देखिए हमें कैसे उतारना है, कम करते हुए, एकदम डायरेक्ट नहीं उतारना है। अब देखिए एकदम शेप में आएगी। अब देखिए इसको भी हमें डबल करना है एकदम बराबर। और यहाँ पे लेना हमें एक इंच, नीचे हमें एक इंच लेना है। अगर आपने इसकी कटिंग नहीं देखी है तो पहले कटिंग देख लें, जब ये अच्छे से समझ में आएगा। ये वीडियो के नीचे हमारे चैनल का नाम आ रहा है Tailoring in Hindi चैनल, आप उस पर क्लिक कीजिए। उसके बाद ऊपर लिख के आएगा वीडियो, फिर आप उस पर क्लिक कीजिए तो पूरा चैनल आ जाएगा। अब देखिए इसको भी हमें ऐसे करके यहाँ से ऐसे शेप में उतारना है। अब इसके बाद देखिए यहाँ से यहाँ पे भी हमें आधा इंच लेना है डबल करके, और इसको देखिए कैसे उतारेंगे कम करते हुए। अब यहाँ पे भी आरूमल वाली जो प्लेट है आधा इंच, और यहाँ पे भी देखिए कम करते हुए उतारना है। अब देखिए चारों प्लेटें डल गई और देखिए कितना अच्छा पप आया है इसका। यहाँ पे बिल्कुल भी झोल नहीं है इस तरीके से। अब देखिए हमारा नीचे का तीरा है, तो यहाँ पे जो ज़्यादा चौड़ाई है वो यहाँ पे लगेगी। एक एक बात आपको मैं अच्छे से बताती हूँ कि आप अच्छे से सिलना सीख जाएं। देखिए यहाँ पे जो ज़्यादा चौड़ाई है वो यहाँ पे लगेगी। अब तीरा को इसके ऊपर रखेंगे, आधा इंच का कपड़ा दबाते हुए सिलाई लगाएंगे। अब देखिए हमने आधा इंच का कपड़ा दबाया है बिल्कुल बराबर। अब देखिए तीरा लग गया। इसी तरीके से हम दूसरा पल्ला तैयार करेंगे।
अब देखिए दोनों पल्लर हमारे तैयार हो गए हैं। अब इसमें लगानी है हमें हुक वाली पट्टी और काज वाली पट्टी। तो उसका हम कैसे देखेंगे, तो जो सीधा हाथ है हमारा उसमें अंदर वाली पट्टी लगाएंगे और जो डेढ़ा हाथ है उसमें हमें काज वाली पट्टी लगानी है। तो काज वाली पट्टी हमें चौड़ाई में ज़्यादा लेनी है, ढाई या तीन इंच। अंदर वाली पट्टी हम लेंगे एक इंच या डेढ़ इंच। तो पहले हम अंदर वाली पट्टी लगाएंगे। पट्टी लगाते समय हमें एक बात का ध्यान रखना है, जो हमारा ये तीरा है तो जो कपड़ा है इसको नीचे की साइड ही रखना है, इसको ऊपर की साइड नहीं रखना है, इससे भी फिटिंग अच्छी नहीं आएगी। इसको हमें नीचे की साइड ही रखना है। ये बातें हमें ध्यान में रखते हुए सिलाई करनी है। अब देखिए इसको हमें अंदर की साइड दबाना, लेकिन यहाँ पे हम एक सिलाई लगाएंगे वो किनारे पे लगाएंगे, इससे हमारी क्या है पट्टी अंदर की साइड अच्छे से दब जाए। देखिए यहाँ पे हमारी पट्टी अंदर की साइड अच्छे से दब गई है। अब ये पट्टी है ढाई इंच की चौड़ाई, इसको डबल करेंगे। देखिए काज वाली पट्टी तैयार है। ऊपर से हमने ये सिलाई लगा ली है इस तरीके से, क्योंकि ये कपड़ा है वो सूती है। आगे का पल्ला दोनों तैयार है। अब पीछे का पल्ला तैयार करेंगे। अब देखिए पीछे की साइड ये हमारा जो बॉर्डर है इसको देखते हुए पहले हमें प्लेट डालनी है। प्लेट की लंबाई हम ज़्यादा नहीं रखेंगे, चार इंच की रखेंगे। और यहाँ पे हम एक इंच ले लेंगे। देखिए प्लेट डालने के बाद अब बॉर्डर वाला कपड़ा है ना, तो यहाँ पे हमें अंदर वाली पट्टी लगानी है। अब यहाँ पे हम इसको ऐसे रखेंगे, पट्टी को अंदर की साइड दबा देंगे। बॉर्डर वाला कपड़ा होता है उसमें ऐसे ही लगानी है। देखिए पट्टी हमारे अंदर की साइड दब गई है। अब इसमें आगे का पल्ला जोड़ेंगे।
यहाँ पर शोल्डर जोड़ने के बाद अब इसमें फिटिंग की सिलाई लगाएंगे। देखिए जैसे ये हमारा ब्लाउज है तो इसकी जो चेस्ट है उसको ऐसे पकड़ेंगे और जो हुक वाली पट्टी है उसके ऊपर ऐसे रखेंगे और यहाँ पे देखिए ये निशान लगा लेंगे, यहाँ तक सिलाई है और इसके बाद इसको ऐसे सिलाई लगाएंगे। उसके बाद देखिए यहाँ से हम इसको ऐसे करके अंदर की साइड दबा देंगे तो जो भी ज़्यादा कपड़ा है वो काट लेंगे। अगर हम चाहें तो इसको डबल करके भी, डबल तीरा भी लगा सकते हैं इस तरीके से। अब देखिए यहाँ पे हम देखेंगे कि हमने कितना कपड़ा दबाया है। यहाँ पे हमारा कपड़ा डेढ़ इंच है तो दूसरी साइड भी हमें डेढ़ इंच पे निशान लगाना है। अब देखिए मैंने आपको ये ब्लाउज से रख के फिटिंग बताई है और अगर आप इंची टेप से बनाना चाहें तो उसका भी वीडियो मैंने बनाया है। तो जब भी मैं आपसे बोल रही हूँ कि आप प्लीज़ नए हैं आप तो हमारे चैनल में देख लें। ये वीडियो के नीचे हमारे चैनल का नाम आ रहा है, आप उस पर क्लिक कीजिए, फिर उसके बाद ऊपर लिख के आएगा वीडियो, फिर आप उस पर क्लिक कीजिए तो पूरा चैनल आ जाएगा। अगर आपके इस तरीके से समझ में ना आए तो आप इंची टेप से भी सीख सकते हैं। अब यहाँ पे मैंने उतना ही कपड़ा रखा है जितना हम तुरपाई करेंगे। यहाँ पे हम इसको अंदर की साइड दबा देंगे तुरपाई करने के लिए। अब देखिए यहाँ पे ये पीछे का पल्लर है वो ज़्यादा है, यहाँ पे लग रहा है ना हो जाता है, तो आप लोग सोच रहे होंगे इसको क्या करेंगे, तो यहाँ पे हम थोड़ा सा हल्का सा काट लेंगे। अगर इस तरीके से आपका पीछे का आरुमल आए तो इस तरीके से काट लें। अब दूसरी साइड भी ऐसे ही काटेंगे, थोड़ा सा हमें ऐसे ही तिरछा ही काटना है। अब देखिए अब हम इसमें क्या करेंगे, बाजू लगाएंगे। तो बाजू तो हमारी बॉर्डर वाली है, तो बाजू लगाना भी बताया है आसान और सरल तरीके से। तो इसमें हमें बस बाजू लगानी है और गले में पाइपिंग लगानी है। बाकी आप इन बातों को ध्यान में रख के ब्लाउज के सिले प्लेट कैसे डालनी है और हुक वाली पट्टी कैसे लगानी है और फिटिंग कैसे करनी है, तो इन बातों को ध्यान में रख के ही आपको ब्लाउज सिलना है। तो बाजू लगाना मैंने कई बार बताया है, तो आप प्लीज चैनल में देख लें। बाजू अलग से बताया है क्योंकि बाजू में लगाने में बहुत दिक्कत आती है, जो नए लोग हैं वो नहीं लगा पाते हैं, तो बाजू की वीडियो अच्छे से देखें और समझें। और पाइपिंग भी मैंने अलग बनाई है क्योंकि जो नए लोग हैं वो पाइपिंग भी नहीं लगा पाते, क्योंकि एक एक पल्लर इसका जो होता है ब्लाउज का वो बहुत ही कठिन होता है सिलना, क्योंकि प्लेट कैसे डाली जाती है, हुक वाली पट्टी हमें सफाई से लगानी है और फिटिंग कैसे करनी है, तो इसलिए मैंने इसको मैंने थोड़ा ही बताया लेकिन अच्छे से समझाया है। अब बाजू का अलग से बनाया है वो भी आप देख लें और आशा करती हूँ आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी है। अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरी इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर आप कुछ पूछना चाहते हैं तो प्लीज़ आप हमें नीचे कमेंट करें। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।